Hello friends, welcome to my channel. आज मैंने आप लोगों के लिए ये ब्राउन Black Smokey eyes किया है। मैंने इसमें ब्राउन कलर ऐड किया है क्रीज और अंडर वाटर लाइन में, ताकि एक थोड़ा बोल्ड लुक आ सके। तो फ्रेंड्स, I hope आपको ये लुक पसंद आएगा। तो देखते हैं इस मेकअप लुक को कैसे करना है। मैंने लास्ट में कुछ टिप्स भी दिए हैं, तो देखना ना भूलें। सीटीएम करना बहुत ज़रूरी होता है हमारी स्किन के लिए और मेकअप से पहले तो बहुत ज़रूरी है। तो मैंने अपना फेस क्लीन कर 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 टोनर कर लिया है। अब मैं लगा रही हूँ निविया की मॉइस्चराइज़र क्रीम। आपके पास जो भी मॉइस्चराइज़र क्रीम हो आप उसे यूज़ करें। अब मैं ले रही हूँ गुड वाइब्स का फेशियल ऑयल और अपने पूरे फेस पर लगा लूँगी हल्का सा। इससे जो आपकी स्किन होती है वो एक्स्ट्रा हाइड्रेट हो जाती है और जिससे आपका जो बेस होता है वो लॉन्ग लास्टिंग होता है और केकी नहीं होता है। देखिए, अब मैं लगा रही हूँ मियोन का प्राइमर। जैसे कि आपको पता ही है, जो प्राइमर होता है हमारे ओपन पोर्स को ब्लर आउट करता है और हमारे जो बेस होता है उसको लॉन्ग लास्टिंग बनाता है। इसको मैं पूरे फेस पर लगा लूँगी। अब मैं ले रही हूँ कलर एसेंस के आईब्रो डिफाइनर और अपनी आईब्रो को एक अच्छी सी शेप दे लूँगी। मेकअप में आईब्रो की जो शेप है वह बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आईब्रो की शेप जो जो होता है फेस का लुक ही चेंज हो जाता है। अब मैं ले रही हूँ क्रायोलान का आइवरी। इससे मैं अपनी आईब्रो को हाईलाइट के लिए इसको आईब्रो के नीचे लगाऊंगी और ऊपर भी। इससे जो हमारी आईब्रो होती हैं वो हाईलाइट होती हैं। आपको डिफरेंस दोनों आईब्रो में दिख जाएगा। और अपनी पूरी आईलिड पर इसको मैं स्प्रेड करूँगी एज अ प्राइमर। अगर आपके पास आई प्राइमर नहीं है तो आप कोई भी अपनी स्किन से दो टोन लाइट बेस लेकर आप उसको एज अ प्राइमर यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसको अपनी आईज़ पर अच्छे से स्प्रेड कर लिया है। मैं दोनों आईज़ पर कर लूँगी। देखिए, मैंने अच्छे से इसको दोनों आईज़ पर लगा लिया है। अब मैं इसको अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी ताकि कोई क्रीज ना रहे। इसको अच्छे से ब्लेंड कर कर अब मैं ले रही हूँ क्रायोलान का लूज़ पाउडर, जिसे इसको मैं इससे सेट कर लूँगी जिससे ये बाद में केकी ना रहे। आपको अब मैं ले रही हूँ फेसेस का ये बटरी काजल। ये बहुत ही बटर की तरह चलता है ये, और स्मोकी आइज़ के लिए तो ये बेस्ट है। और इसको अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी धीरे धीरे। आपको जितनी नीड होती रहे उतना ही लें, एक बार में एक्स्ट्रा ना लगाएं। देखिए, मैं इसे पहले अच्छे से ब्लेंड करूँगी और फिर दोबारा लेकर करूँगी। देखिए, मैंने इसको अच्छे से ब्लेंड कर लिया है।
अब मैं फिर से वही काजल लेकर इसको थोड़ा सा और लगाऊंगी। आप धीरे धीरे ही अपने कलर को डिपॉजिट करके बिल्डअप करें। आप लगाते रहें और उसको स्मच करते रहें साथ साथ। देखिए, अब मैं ले रही हूँ इसमें से ये ट्रांजेक्शन ब्राउन शेड, ये ऑटबॉ की पैलेट है, मिनी पैलेट है ये। और अपनी आईलिड को हल्का सा क्रीज़ कर कर अपनी मैंने क्रीज़ से नीचे ही लगाया है, क्रीज़ लाइन से। अब मैं इसके ऊपर हल्का सा और ये ब्लैक शेड लूँगी ताकि मेरी जो आईज़ हैं वो ओपन अप लगे। देखिए, अपनी क्रीज़ लाइन तक मैंने इसको लगा लिया है और ये इस ब्राउन शेड से इसको स्मच कर लूँगी ताकि कोई हार्श लाइन ना रहे और सब ब्लेंडेड लगे। देखिए, इसको मैं अच्छे से ब्लेंड करूँगी। देखिए, इसको अच्छे से मैं ब्लेंड कर लूँगी। मैं अपनी क्रीज लाइन तक इसको लेके जाऊँगी। देखिए, अब मैं इसमें से ये लाइट शेड ले रही हूँ और अपनी जो आईलिड है उसको करके लगा लूँगी। और अब इसमें से मैं ले रही हूँ हल्का सा ये वही पैलेट है ओटबो की, हल्का जो शिमरी शेड होता है, बहुत लाइट शिमरी है ये, और हल्का सा इसको पाउडर से सेट कर दूँगी। देखिए, इस तरह से अच्छे से ब्लेंड कर लें इसको भी। अब मैं जो ये फॉल आउट हुआ है उसको मैं डस्ट कर दूँगी, सारा हटा दूँगी अच्छे से। और अभी इसमें इसी पैलेट से मैं ले रही हूँ और अपनी आईब्रो बोन को लाइन कर रही हूँ। देखिए, इस तरह से मैं दोनों आइज़ पर अपनी आईब्रो को हाईलाइट कर लूँगी। और अब मैं ले रही हूँ स्केच लाइनर, हल्का सा बस छोटा सा विंग बनाऊंगी मैं, पूरी आइज़ पर लाइनर नहीं लगाऊंगी क्योंकि स्मोकी आइज़ पर वो फुल लाइनर अच्छा नहीं लगता है। अब मैं वही काजल लेके अपर वाटर लाइन और लोअर वाटर लाइन पर इसको लगा रही हूँ।
इस तरह से मैं दोनों पर लगा लूँगी और एक ब्रश की हेल्प से इसको स्मच कर लूँगी ताकि थोड़ा स्मोकी लुक आए। आप इसको हाथ से भी कर सकते हैं। मैंने पहले वीडियो में बताया है कि इसको हाथ से कैसे स्मच करना है। इसको अच्छे से दोनों आइज़ पर स्मच कर लें। देखिए, अब मैं ले रही हूँ क्रायोलन का सुप्रा पैलेट और इसमें से ऑरेंज करेक्टर निकाल कर अपने जो डार्क सर्कल है उनको हाइड करूँगी। गाइस, ये पैलेट बहुत अच्छी है, ये प्रोफेशनल पैलेट है। अगर आप कहेंगे तो मैं इसका रिव्यू शेयर करूँगी। मैं अच्छे से इसको पूरे फेस पर हल्का हल्का भी लगाऊँगी और अब ब्लेंडर की हेल्प से इसको अच्छी तरह से ब्लेंड कर दूँगी। देखिए, इसको टैप कर कर मैं इसे पूरे फेस पर ही ब्लेंड करूँगी। आप हाथ से भी ब्लेंड कर सकते हैं। देखिए जिस तरह से मैं कर रही हूँ, यह हाथ से भी अच्छी ईजिली ही ब्लेंड हो जाता है। अब मैं इसी पैलेट से ले रही हूँ सिक्स टू सिक्स बी और जी वन सिक्स फाइव को मिक्स कर कर, ये मेरे शेड है, तो इसको मैं पूरे फेस पर डॉट डॉट कर कर पहले लगा लूँगी। पहले फेस पर अच्छे से लगाएं और अब मैं एक ब्रश के हेल्प से इसको ब्लेंड कर लूँगी। आप इसे ब्यूटी ब्लेंडर से भी ब्लेंड कर सकते हैं। ब्यूटी ब्लेंडर से भी बहुत ईजिली ब्लेंड हो जाता है, लेकिन आज मैं ब्रश से कर रही हूँ। आप अच्छे से नेक, ईयर को ना भूलें, पूरे फेस पर अच्छे से ब्लेंड करें। हमारा जो बेस होता है वो लॉन्ग लास्टिंग इसलिए नहीं हो पाता है, किसी किसी की शिकायत होती है कि हमारा बेस बहुत जल्दी केकी हो जाता है। तो गाइज़, आपकी जो ब्लेंडिंग होती है वो बहुत ज़रूरी होती है आपके बेस के लिए। अगर आप ब्लेंडिंग अच्छे से नहीं करेंगे तो आपका जो बेस है वो केकी हो जाएगा। और अब मैं ले रही हूँ आइवरी शेड, इसको मैं अपने हाइलाइट्स पॉइंट पर लगाऊंगी। देखिए नोज़ पर, फोरहेड, चिन, माउथ, और इसको एक ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर दूंगी। देखिए आप अच्छे से ब्लेंडिंग करें तो आपका बेस जो है वो कभी भी केकी नहीं होगा और ना ही ग्रे पड़ेगा।
अब मैं उस एक ब्रश की हेल्प से ब्राउन शेड लेकर उसी पैलेट से मैं अपनी आईज़ के नीचे इसको स्प्रेड कर रही हूँ ताकि थोड़ा स्मोकी लुक आए। देखिए, मैंने इसमें ब्लैक और ब्राउन का ही Contrast दिया है। देखिए, और अब मैं कर रही हूँ क्रायोलान के वही लूज़ पाउडर से अपने बेस को सेट। बेस सेट करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो उनमें लाइंस आ जाती हैं। देखिए, मैं आइज़ में अच्छे से करूँगी क्योंकि आइज़ के पास क्रीज बहुत जल्दी आ जाती हैं। देखिए, अब मैं ले रही हूँ मेकअप रेवोल्यूशन का कंट्रोल पैलेट। ये मेरा बहुत ही लाइट शेड है और मैं लाइट ही कंट्रोल करती हूँ क्योंकि मेरा जो फेस है वो ऑलरेडी ही पतला है। फोरहेड देखिए, लाइट शेड, जो लाइन, जो लाइन को आप ज़रूर ब्लेंड करें, नहीं तो ये बहुत ही ऑड लगता है अगर इसकी ब्लेंडिंग ठीक से नहीं होती है। देखिए, इस तरह से अच्छे से अपनी कंट्रोल को भी ब्लेंड करें। और अब मैं नोज़ पर भी कर रही हूँ। नोज़ पर भी मैं बहुत लाइट करूँगी क्योंकि मेरी नोज़ शार्प है। और अब मैं ले रही हूँ ऑडबो का ब्लश, उसको मैं अपनी अच्छे से अप्लाई करूँगी। मैं ज़्यादा ब्लश नहीं लगाऊँगी, लाइट लाइट। और अब मैं उसी पैलेट में से वही शेड शिमरी वाला लेके अपनी हाइलाइट्स पॉइंट को हाइड करूँगी। देखिए, अपने हाईलाइट को अच्छे से वो करें। अब मैं अपनी नेक पर भी इसको करूँगी। नेक पर हाईलाइट्स करने से जो आपकी नेक है वो टॉल दिखती है। अब मैं अपने लिप्स को लिप लाइनर से शेप दे रही हूँ। मैंने लिप बाम लगा लिया था लिप्स पर। अगर आप पहले लिप लाइनर लगाएंगे तो आपकी शेप जो है वो अच्छे से हो निकलती है। अब मैं ले रही हूँ वेट एंड वाइल्ड की लिपस्टिक और इसको अपने लिप्स पर अच्छे से लगा लूँगी। ये ये जो शेड है वो मुझे डार्क लग रहा है तो मैं इसको एक लाइट के लिए मैं ले रही हूँ एक ब्राउन शेड। तो गाइज़ अगर आपकी भी लिपस्टिक अगर डार्क हो कभी और आपको लाइट लगानी हो तो कोई भी आप आई शेडो पैलेट लेकर उसमें से कोई भी लाइट शेड लेकर आप अपनी इस, इस लिपस्टिक को लाइट कर सकते हैं और मैट कर सकते हैं। देखो पहले ग्लॉसी थी लिपस्टिक वो, और अब मैं ये एक लिप लाइनर ले रही हूँ। इससे मैं थोड़ा सा एक शेड और दूंगी लिप्स पर डिफरेंस कलर लाने के लिए। देखिए मैंने फॉल लेसेस लगा ली हैं। अब मैं लगा रही हूँ मस्कारा अच्छे से अपर लैशेस पर भी और लोअर लैशेस पर अच्छे से मैं अप्लाई कर लूँगी। आप मस्कारा अच्छे से लगाएं, लोअर लैशेस पर आप अच्छे से मस्कारा लगाएंगे तो वो बहुत ही अच्छा लुक देता है। तो देखिए फ्रेंड्स मेरे लग गया है मस्कारा। तो फ्रेंड्स देखिए लुक हो गया है कंप्लीट। तो कैसा लग रहा है ये आपको मेकअप लुक? I hope आपको पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें। मैं ऐसे ही मेकअप वीडियो लाती रहती हूँ। तो मिलते हैं ऐसे ही किसी वीडियो में। Bye bye.